depression मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है ना? depression आपने सुना तो है बहुत कुछ, आपको लगता है सिचुएशन से depression हो जाता है, सिचुएशन खराब हो तो बंदा depression में आ जाएगा। हाँ, सेम सिचुएशन में एग्जाम्पल दिया था ना, दस लोगों को रखिए, दो को depression होगा, दो को कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, कुछ लोगों को थोड़ा बहुत फर्क पड़ेगा पर depression नहीं होगा, है ना? सेम सिचुएशन में अलग-अलग लोग हैं, किसी को हो रहा है depression, किसी को नहीं हो रहा। व्हाट इज द डिफरेंस? क्या सिचुएशन से depression हो रहा है? नहीं नहीं, सिचुएशन को झेलने की क्षमता नहीं है, इसके बारे में मैंने पहले बोल दिया, टॉलरेंस बढ़ाइए। तो टॉलरेंस बढ़ाएँगे तो किसी भी सिचुएशन में जाएँगे तो प्रॉब्लम नहीं आएगा, या आएगा भी तो निकल जाएँगे जल्दी, है ना, लंबे समय तक नहीं रहेगा प्रॉब्लम। अब आते हैं बात, depression होता क्या है। depression में एक्चुअली अगर आप सिम्टम देखोगे ना तो आपको पता चलेगा कि depression होता क्या है। वो इंसान, एक डिप्रेसिव इंसान, कुछ भी करने की उसके अंदर शक्ति नहीं होती, कुछ भी करने की, कोई भी काम अगर करना, करने की भी कोशिश करेगा बहुत जल्दी डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा, लंबे समय तक किसी काम को नहीं कर पाएगा और हमेशा ये लगा रहेगा, डर लगा रहेगा। तो ये है क्या? अपने को ना उठा पाना। इसको एक और तरीके से हम कहते हैं कि जिसके अंदर बहुत हंसमुख इंसान होता है ना, बड़ा बबली होता है, उछलता कूदता बच्चा होता है ना, बड़ा बबली हंसमुख इंसान होता, यानी उसमें अपने आप को उठाने की क्षमता बहुत ज्यादा होती है। इसको उदान शक्ति कहते हैं। उड़ना नाम सुना, उड़ना, उड़ान, टू फ्लाई, उदान शक्ति। ये उदान शक्ति क्या होती है? इसका फॉर्मूला है। अगर एक्सहेलेशन के बाद में, एक्सहेलेशन के बाद में आपके शरीर में इतनी जान है कि आप कुछ समय तक सांस को रोक सकते हैं, तभी आपकी उदान शक्ति अच्छी है। तो सीधा-सीधा उदान शक्ति कमजोर होगी तो depression होगा। इसके कारण और भी प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे रीढ़ की हड्डी की जितनी भी प्रॉब्लम आ रही है ना, अब जैसे ये भी बताया कि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर में रीढ़ की हड्डी गड़बड़ हो रही है, तो रीढ़ की हड्डी की जितनी भी प्रॉब्लम है, कमर की, घुटने की प्रॉब्लम में उदान शक्ति का रोल होता ही है, होता ही है, यू कांट अवॉइड इट। तो रीढ़ की हड्डी जितनी ज्यादा आपकी ऊपर उठाने की शक्ति होगी ना, उतना ज्यादा लोड कम होगा। ऐसे मान के चलिए तैंतीस पत्थर, चपटे पत्थर बीच में ड्रिल करो, रस्सी डाल दो, तो अगर आप दोनों तरफ से खींचोगे तो सारे पत्थर अलाइंड होंगे। आप ऊपर का खींचना कम कर दीजिए, सारे स्लिप होने लग जाएँगे। इसे स्लिप डिस्क कहते हैं। यानी आपका ऊपर उठाने की जो क्षमता है वो कम हो गई।
ठीक है ना? ये भी आप मान के चलिए, जब भी ऊपर उठाने की क्षमता कम होती है अपने आप को, आप डिप्रेसिव टेंडेंसी में आएँगे ही, बॉडी पे लोड आएगा ही। ये चीज हर एक वो इंसान देख सकता है। आजकल तो कॉमन है, अपने आप को कोई भी काम करने में उत्सुकता कम होती है, जबरदस्ती करना पड़ता है, करना है करके कर, करना पड़ता है, वो खुशी नहीं होती कुछ भी एफर्ट लगाने में। तो Kumbhak क्या है? Kumbhak एफर्ट, एफर्ट लगाने की शक्ति है आपकी। सांस रोकना भी Kumbhak है, मगर हम सांस रोकने से Kumbhak के पूरे आयाम को डिफाइन नहीं कर पाते। सो केवल सांस रोकना Kumbhak नहीं होता, आपके शरीर की पोजीशनिंग, आपके एनर्जी की पोजीशनिंग, आपके माइंड की पोजीशनिंग, जिसकी वजह से आप एक एक्शन करते हो, Kumbhak ये टोटल आयाम है। लेकिन सांस रोकना सिंपलिस्टिक मैनर में समझाने के लिए हम बोल देते हैं, ठीक है। इसीलिए केवल सांस रोकना Kumbhak नहीं है, आपको हमेशा एक रेशियो, एक फॉर्मूला दिया जाएगा। इनहेलेशन भी Kumbhak के ऊपर डिपेंड करता है, एक्सहेलेशन भी Kumbhak के ऊपर डिपेंड करता है, आपकी मेमोरी भी Kumbhak के ऊपर डिपेंड करती है, आपके कर्म भी Kumbhak के ऊपर डिपेंड करते हैं, आपके प्राण भी Kumbhak के ऊपर डिपेंड करते हैं, आपकी लाइफ भी Kumbhak के ऊपर डिपेंड करती है। केवल आपकी नहीं, पूरे यूनिवर्स की लाइफ भी Kumbhak के ऊपर डिपेंड करती है। तो Kumbhak लाइफ जनरेट करने का एक फॉर्मूला है, ठीक है ना। तो Kumbhak से ही आप एक्शन करते हो, एक्शन से ही कर्म बनता है आपका, तो Kumbhak से ही कर्म बनता भी है और Kumbhak से ही आप उसी कर्म को तोड़ भी सकते हैं, है ना। तो एफर्ट आप Kumbhak से ही लगाते हैं, एफर्ट लगाते हैं तो एक्शन होता है, तो वही कर्म कहलाता। अब डिप्रेसिव टेंडेंसी में उदान शक्ति आपको बढ़ानी पड़ेगी। उदान शक्ति जैसे ही बढ़ेगी आपकी डिप्रेसिव टेंडेंसी सारी चली जाएगी। पहली चीज, first day of Kumbhak, what you will notice is, अरे मेरी एनर्जी हाई हो गई। एनर्जी जब भी हाई होगा आपके शरीर के अंदर, डिप्रेसिव टेंडेंसी जाती जाएगी एकदम से। और कुछ समय बाद में आप देखेंगे अरे मेरा तो कॉन्फिडेंस बढ़ गया। लोग आपको अलग तरीके से देखेंगे, बोलेंगे अरे आप तो पहले बहुत बुझे बुझे रहते थे, अभी तो बहुत एनर्जेटिक रहते हैं। आपको काम करने में मन लगेगा, आपका लाइफ का पर्पस आना शुरू हो जाएगा। अभी तो एक ही पर्पस है ना, किसी तरीके से मेरा ये ठीक हो जाए, वो ठीक हो जाए, वो ठीक हो जाए, यही है अभी लाइफ का पर्पस ना।
अभी लाइफ में कुछ और बड़ा करने की तो हिम्मत ही नहीं है। तो Kumbhak करने से आपके जीवन का पर्पस आना शुरू हो जाएगा और तब देखेंगे आपका पूरा, पूरी लाइफ ट्रांसफॉर्म हो जाएगी। ये केवल आपके शारीरिक बीमारी हटाने का ही प्रक्रम नहीं है, ये ही एक तरीका है जिससे किसी तरीके की मानसिक बीमारी जा सकती है, क्योंकि मनस जो है ना वो आपके शरीर का इकोसिस्टमिक प्रेशर होता है। जो माइंड आप कहते हैं ना, mind is basically the pressure architecture of your body. तो कोई भी मानसिक बीमारी Kumbhak से ठीक हो जाती है, दवाई से कोई भी मानसिक बीमारी ठीक नहीं होती है। तो ये तो आपको करना ही चाहिए।